नमस्कार दोस्तों, स्टडी विद happiness में आप सभी का स्वागत है। और दोस्तों, आज के वीडियो में हम जानेंगे कि sarkari Naukri की तैयारी के लिए आप अपने नोट्स कैसे बनाएँ। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो पसंद आए तो अंत में लाइक भी कर सकते हैं। दोस्तों, बहुत से अभ्यर्थी नोट्स बनाते हैं, बहुत से नहीं भी बनाते हैं और कई बार नोट्स बनाने के चक्कर में एज it is पूरी पूरी किताबें भी उतार लेते हैं। और कई बार दोस्तों ऐसा भी देखा गया है कि कुछ लोग नोट्स नहीं बनाते हैं, किताब के अंदर ही मार्किंग कर लेते हैं कि भाई ये ये मुझे इंपॉर्टेंट लग रहा है। देखिए दोस्तों, अगर सब कुछ आपके हिसाब से ठीक चल रहा है और आपको सफलता मिल रही है तो आपको अपनी रणनीति बदलने की कोई आवश्यकता नहीं है। मगर यदि अभी तक कुछ ना कुछ प्रॉब्लम चल रही है और यदि आप नोट्स नहीं बनाते थे तो दोस्तों आपको नोट्स बनाने की बहुत आवश्यकता है। ये चीज़ मैंने देखी है और मैं भी नोट्स बनाता था, उसी के मैंने ये स्क्रीनशॉट यहाँ पर डाले हैं कुछ, और मैं दिखाऊंगा कि मैं किस तरीके से नोट्स बनाता था। दोस्तों, जैसे कि आप ये देख रहे होंगे इस समय पर, ये एक ए फोर साइज़ मैंने पेपर लेता था, क्योंकि कई लोग होते हैं मोटे-मोटे रजिस्टर बना लेते हैं, मगर दोस्तों मोटे-मोटे रजिस्टर जो होते हैं वो भारी भी होते हैं और उन्हें आप इतनी आसानी से अपने साथ कैरी भी नहीं कर सकते। मगर जो दोस्तों ए फोर साइज़ के जो पेपर होते हैं उन्हें आप जब लूज़ पेपर है, अभी आपने उसे स्टेपल नहीं किया है, लूज़ पेपर है तो मान लीजिए आपने नोट्स बनाए और उसे अपनी जेब में भी रख लिए, मान लीजिए कहीं आप बाहर जॉब करने जाते हैं या कहीं पर भी जाते हैं तो आप उसे एक बार रिवाइज़ कर सकते हैं, कई बार रिवाइज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो हमें अगर हम जीएस की बात करें तो इस तरीके के नोट्स ज़रूर बनाने चाहिए, ये आपके लिए काफ़ी फ़ायदेमंद रहते हैं। यहाँ पर मैंने यहाँ पर बनाना शुरू किया था और देखेंगे मैंने एक पेज पे 60 प्रश्न लिख दिए हैं जो मुझे मेरे हिसाब से उस समय पर लगते थे। ये मैंने आज से लगभग, मुझे ध्यान है, 7-8 साल पहले बनाए थे ये इस तरीके के, ठीक है। और फिर इसके बाद जो है इसके पीछे साइड में भी आप लिखिए, यानी कि आगे और पीछे मिलाकर आपने टोटल मैंने देखिए 130 क्वेश्चन सिर्फ 100 मतलब ए फोर साइज पेपर पे लिख लिए हैं, ठीक है। और ये आप कहाँ से लिख सकते हैं, ये कोई भी किताब आप रैंडमली इस्तेमाल कर सकते हैं, प्रीवियस ईयर की बुक का इस्तेमाल कर सकते हैं, कोई भी ऐसी बुक जिसमें आपको पहले आपको पढ़ना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि आप डायरेक्ट वन लाइनर पे कूद जाएं, आपको पहले अपना जो भी आपके बेसिक्स हैं उन्हें पढ़िए, चाहे वो एन सी ई आर टी का प्रयोग करें या किसी भी चैनल से पढ़ें। तो जब मॉक टेस्ट दे रहे हैं और जब आपको नए-नए क्वेश्चन आपको जानने को मिले हैं आपके हिसाब से, आपकी नॉलेज के हिसाब से, तो उन्हें अलग से नोट जरूर कीजिए। क्योंकि दोस्तों जब परीक्षा होगी तो अंतिम जब दिन आएंगे, मान लीजिए अभी एक हफ्ता रह गया है, तो मेन चीज़ आ जाएगी रिवीजन की। कई बार होता है दोस्तों कि इतने सारे पढ़ाई करने के बाद भी सफलता नहीं मिल पाती, उसका कारण है कि आप समय से रिवीजन नहीं कर सकते। रिवीजन लास्ट के जब 7 दिन बचे हैं और इतने सारे सब्जेक्ट हैं, कैसे एकदम से रिवीजन किया जाएगा। तो दोस्तों इसीलिए जो हमें लगता है कि इन चीज़ों का मुझे रिवीजन करना पड़ेगा तो ऐसे प्रश्नों को अलग से नोट करके अवश्य रखें। अब देखिए दोस्तों, ये जो मेरे एक तरीके से मैं पेज दिखाता हूँ, टोटल इसके अंदर लगभग 9 पेज हैं।
और इन नौ पेज के अंदर मैंने लगभग साढ़े छः सौ से अधिक प्रश्न लिखे थे और ये जब भी मैं परीक्षा देने के लिए जाता था तो इन सभी प्रश्नों को एक बार ज़रूर देखता था। तो ये मिक्स जीके का एक तरीके से मैंने कंटेंट तैयार किया था। इसी तरीके से आपको हिंदी का भी तैयार करना चाहिए, इंग्लिश का भी, जिस भी सब्जेक्ट के बारे में आप पढ़ रहे हैं उसे ज़रूर करने चाहिए। और दोस्तों, हमें अपनी हैंडराइटिंग बड़ी प्यारी होती है, तो यदि आपने अगर अपनी हैंडराइटिंग में लिखे हैं, अपने नोट्स बनाए हैं और फिर जब आप उनसे रिवीजन करेंगे तो वाकई में एक अलग ही इफेक्ट पड़ने वाला है आप लोगों के ऊपर। तो नोट्स बनाना बहुत ज़रूरी है। अब बात करेंगे मैथमेटिक्स की। मैथमेटिक्स में भी नोट्स बनाइए दोस्तों, जैसे कि मान लीजिए कुछ ऐसे फार्मूले हैं परसेंटेज के, चाहे कंपाउंड इंटरेस्ट के, कुछ भी, जहाँ पर आपको लगता है कि मुझे आखिरी समय पर इन्हें रिवाइज़ करना चाहिए, तो आप वो कीजिए। करंट अफेयर के लिए बना सकते हैं, मगर हाँ कॉपी वाले ज़्यादा मत बनाइएगा, ठीक है, क्योंकि कॉपी वालों को बार-बार रिवीजन करने में थोड़ी सी मेरे हिसाब से प्रॉब्लम होती है। और यदि ए फोर साइज़ का पेपर ले लें आप, फोटो कॉपी के जो पेपर होते हैं दोस्तों, उन्हें खरीद लीजिए और डेली का अपना एक टारगेट बनाइए कि भाई मुझे इतने प्रश्न लिखने हैं। और उससे क्या होगा कि एक तो आप लिखते रहेंगे, क्योंकि कुछ चीज़ें पढ़ना है और फिर उन्हें लिखना भी है, तो और थोड़ा सा लंबे समय तक के लिए याद हो जाता है, ठीक है। तो हिंदी के भी आपको नोट्स बनाने हैं, जीके के भी बनाने हैं, इंग्लिश के लिए भी बनाने हैं। रीजनिंग में भी अगर आपको कुछ लगता है कि ये सवाल करने का तरीका अलग है मेरा, तो उस सवाल को ही अलग से कर लें। मैंने मैथमेटिक्स के भी दोस्तों अपने अलग से लगभग डेढ़ सौ से दो सौ सवाल ऐसे अलग कर रखे थे कि हाँ, इनका मेथड जो है थोड़ा सा अलग है और इन्हें मैं आखिरी समय पर एक बार रिवाइज़ करके अवश्य जाऊँगा, ठीक है। तो आप बताइएगा कमेंट सेक्शन में कि आप में से कितने लोग हैं जो प्रॉपरली नोट्स बनाते हैं और रेगुलर बनाते हैं। ऐसा नहीं है कि बना के रख दिए फिर आगे उसमें काम ही नहीं कर रहे हैं। आपको पता होगा दोस्तों, हमारा संविधान भी समय के अनुसार बदलता रहता है। उसी तरीके से आपको जिस तरीके से पेपर आएंगे और कोई भी नई चीज़ आती है तो आपके जो नोट्स हैं वो भी बदलने चाहिए, अपडेट होनी चाहिए, ठीक है दोस्तों। जो स्टैटिक जीके है वो तो सेम ही रहता है, मगर कभी-कभी कुछ अलग टाइप के क्वेश्चन पूछने लगते हैं या करंट अफेयर हैं, इन सब चीज़ों के लिए आपको तैयार रहना पड़ेगा। अच्छा दोस्तों, ये टोटल मिला के मेरे पास साढ़े छः सौ प्रश्न हैं। क्या आप चाहते हैं क्या मैं इसका एक डेडिकेटेडली वीडियो बना दूं साढ़े छः सौ प्रश्नों के लिए एक वीडियो में ये सारे, क्योंकि हैंडराइटिंग हो सकता है आप लोगों को कुछ जगह पर समझ में भी ना आए, तो मैं सोच रहा हूँ कि इसका पूरा एक कंबाइंड एक वीडियो बना दिया जाए। तो कमेंट सेक्शन में बताइएगा, जितना आप कमेंट करके बताएंगे उतनी जल्दी जो है मैं इसका एक डेडिकेटेड वीडियो बनाकर अपलोड कर दूंगा, जिससे कि जो भी मैंने मटेरियल उस समय पर इकट्ठा किया था ये सब आपके काम आ सके। और इसके अंदर मिक्स जी के है, ऐसा नहीं है हिस्ट्री के है, पॉलिटी है, ज्योग्राफी है, इसके अंदर सब कुछ मिक्स कर रखा है, ठीक है दोस्तों। तो जल्द मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। यदि आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर लीजिए। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।